है सो हेलो फ्रेंट्स दिस निहाल और इस लेक्चर में देखने वाले हैं कि क्या न्यूज में चला है करेंट अफिर में बर्निंग टॉपिक क्या है उमरा IT रूल जो हैं केंदर सरकार ने IT रूलस 2021 सूचना प्रादरगी की जो नियम लाएं है इनके बारे में शोशल मीडिया सेंटर एन ट्विटर टसल एक्स्प्लीन ना तो इन सब चीजों के बारे हम देखेंगे और इसको अगर हमारे मेंस में ऐसा कुछ आता है तो उनसे जुड़े हुए शब्दों का कैसे हमें प्रयूख करना है उसके लिए हम इस लेक्चर को देखेंगे और शब है यह मारा टॉपिक सूचना प्रादरगी की नियम 2021 2021 इसे कहते हैं इनफॉर्मेशन टेक्नलोजी अगर फुल देखेंगे तो इसका क्या है इंटरमेडियरी गाइड लाइन्स एंड डिजिटल मीडिया एथिक्स कोड रूस 2021 है ना तो यह किस लिए लॉंच किया गया है किस लिए जिन्हों आप OTT के नाम से जानते हैं ओवर दे टॉप है ना जैसे कि यह बाला जी आल्ट बाला जी करके आता है इसमें अबद्र सीरिलों का प्रसारण किया जाता है फिर उसके बाद और भी है जैसे होट स्टार सही है अच्छा है उसके बाद Amazon Prime है ना तो इसमें जो जो मुवीज हमारी जो आती है प्रकाशन में आती है वो तो सेंसर बोर्ड के दोरा प्रमाणित हो के आती है लेकिन इन पर अभी तक कोई रोक टोक नहीं थी तो इनके लिए जो है नियम Information Technology Rules 2021 लाए गए है ये जो एडुटोरियल है वो दाहिंदू में प्रकाशत लेक जो है उससे लिया गया हुआ है संदर्ब देख लेते हैं क्या है क्यों ये बाते आई ये सामने तो भारत सरकार ने सूचना प्रादर्गी की मध्यवर्ती संस्थानों के लिए दिशा निर्देश और डिजिटल मीडिया आचार सही था क्या कोड होना चाहिए क्या इथिक्स होना प्लाटफॉर्म को तीन महिने के अंदर नियमों का पालन करना आवश्यक था जिसकी अंतिन थिटी 25 मई जो थी वो निर्दारित की गई थी अभी क्या हो रहा है अब तक लगभग सभी प्रमुक शोशल मीडिया मध्यस्तों ने सभी पूर आवश्यक सर्थों का पालन नहीं किया है मतलब सभी ने नहीं किया है कुछ ने कर लिया है इन सर्थों का अनुपालन ना करने से इस्थितियां केवल बिगड़ सकती हैं खास कर ऐसी इस्थिति में जिसमें ट्विटर और सरकार जैसे कुछ प्लैटफॉर्म की मध्ध समंध बिगड़ रहे हैं मतलब किये गए हैं उनके कुछ सकारत्मक पहलू है इसी लिए वो दिये गए हैं तो कुछ असपस्थ असपस्ताएं और सीमाएं हैं जो लोक तंत्र और समवैधानिक मोल्यों के मूल सिध्धन्तों के विपरीद प्रतीत होता है कुछ अगर सकारत्मक पहलू भी हैं दिशन और सीमाएं तो सकारत्मक पहलू को देख लें किन नियमों में सकारत्मक पॉजिटिव पॉइंट्स क्या हैं मारे लिए। पॉजिटिव पॉइंट्स क्या है तो ये नियम कुछ करतव्यों को अनिवारे बनाते हैं ये नियम कुछ करतव्यों को अनिवारे बनाते हैं जैसे पहला क्या है चौबिस घंटे के भीतर गैर सहमती वाली अंतरंग तस्वीरों को हटाना चौबिस घंटे की भीतर गैर सहमती वाली अंतरंग अगर किसी की सहमती नहीं है इसमें तो वो अशलील फोटो को वहां से हटा दिया जाए प्लैटफर्म से पारदाशिता बनाढ़ाने के लिए अनुपालन रिपोर्ट का प्रकाशन किया जाए अनुपालन जो रिपोर्ट है उसका प्रकाशन करें कि हमने सब रि होना चाहिए उसके बाद देखते हैं तो उपयोग करता को यह जानने के लिए जानकारी में एक लेवल जो जोड़ना है कि सामगरी विग्यापित है सौमित है आपका खुदी उसका जो है सौमित है उसके सौमी है उसी वीडियो के और विशेस रुप से नियंतरित है या नह जो आईटी अधिनियम के दाएरे से परे हैं या चिंता का विशे हैं कि बिना विधाई कारवाई के सूचना इवं प्रौदगी की अधिनियम 2000 के दाएरे का विस्तार का डिजिटल समाचार मीडिया के को इसके अंतरगत ला दिया गया है तो डिजिटल समाचार मीडिया है उसको भी इसके अंतरगत ला दिया गया है ऐसे कई नए नियमों को लाने के कारण इसकी आलोचना की गई है जिन्हें सामान रूप से केवल विधाई कारवाई के माध्यम से लाया जाना चाहिए था मतलब विधान बनाया जाना चाहिए लेकिन उड़ने आध्यादेश ही जारी कर दिया उचे तुरुप से मध्यस्ता या विवाद निवारन तंतर का ना होना मध्यस्ता और निवारन तंतर नहीं है अभी यहाँ पर किसी शोशल मेडिया प्लैटफॉर्म को अब सरकार से आधेश प्राप्त होने के 36 घंटों के भीतर सामगरी को हटाना होगा अगर आधेश मिल जाता है कि ऐसी सामगरी हटानी है तो आपको उसको 36 घंटे के अंदर हटाना है तो ये बात ध्यान रखिए रूल में है एक समय सीमा के अंदर सरकार के आधेश से असाहमेट होने की स्थिति में शोशल मेडिया प्लैटफॉर्म्स को उचेत रूप से मद्धिस्तता का कोई पराधान नहीं है अभिवेक्ति की सतंतरता से जुड़े मुद्दे इन नियमों के तहता और लाइन आपतिजनक समगरी का अंतिम निरनायक सरकार है मतलब की जो भी है अगर आपतिजनक कंटेंट है तो अंतिम कौन है निरनायक सरकार है अता इससे अभिवेक्ति की सुतंतरता पर की सुतंतरता प्रभावित होगी traceability का मुद्धा अब तक social media platforms की पास यहादिकार है कि उपयोग करता को end to end encryption की सुवधा प्राप्त होती है जिससे बिचौलियां के पास उनकी जानकारी नहीं पहुंसती है जो mediatry होते हैं के पास जानकारी नहीं पहुंसती है आप मैसेज करते हैं तो end to end encryption होता है लेकिन traceability अगर रहेगी तो आपकी हर message को decode करके WhatsApp की server पे database में रखा जाएगा तो यह जो है privacy का हनन कहा जा रहा है traceability की इस अनिवार आविश्यक्ता को लागू करने से social media platforms को यहादिकार समाप्त हो जाएगा जिससे इन वारता लापों की गोपनियता की सुरक्षा खत्म हो जाएगी मिलब privacy खत्म हो जाएगी data गोपनियता कानून की अनुपस्थिती यहाँ पे data का गोपनियता जो कानून है उसकी अनुपस्थिती है data गोपनियता कानून का ना होना उस देश में घहतक शाबित हो सकता है जहां नागरिकों के पास अभी भी किसी भी पार्टी द्वारा गोपनियता भंग करने के प्रस्चात खुद को बचाने के लिए डेटा गोपनियता कानून नहीं है अनुपालन बोच क्या है अगर इसका हम एक्ट इनके नियमों को मान लेते हैं तो उसके बोच क्या बढ़ जाएंगे टेक कंपनियों सपर ये नियम मद्धिस्टों के लिए भारती नोडल अधिकारों, अनुपालन अधिकारीों और शिकायत अधिकारीों को काम पर रखने की अविशक्ता की कारण निररधक अतिरिक्त परिचालन लगत पैदा करते हैं। हो सकता है अब कई सारी छोटी छोटी संस्थाइं है डिजितल संस्थाइं जैसे कि बिहार में कोई प्रोडक्शन चलना है या कोई कहीं भी चलना है ना तो ऐसे सब तो सब क्या हो सकती है कानून का समान अनुप्रयोग कानून के अनुप्रयोग सभी के लिए एक समान होगा कोई भी प्लैटफॉर्म इसका अपवाद नहीं होगा कोई भी प्लैटफॉर्म है इसका अपवाद नहीं होगा इसके अलावा गैर कानूनी समगरी से निपटने के लिए कान पहले से ही उनको पहले लागू किया जायए सही से हित्धारकों के साथ विचार में मश्च जो भी स्टेखोल्डर से फेसबुक है वाट से टेवटर है और भी कई सारे ब्लॉगिंग सैट्स हैं तो इनके साथ वी नए नियमों के साथ कई समस्याइं उनको सधारा जाए लेकिन प्रमुक मुद्ध यह था कि इन्हें बेना किसी सार्जनिक चर्चा के पेश किया गया है। इसके समाधान का बहतर तरीका है कि इससे जुड़ा एक शायद पत्र पुनहा जारी किया जाना चाहिए, मतलब एक वाइट पेपर जो है, रिसर्च पेपर ऐसे करके जारी किया जाना चाहिए, कि आपको ऐसे ऐसे करना है, क्यों करना है, किसले करना है, यह सब जारी करना है, वैधानिक समर्थन क्या है इसमें उसके बाद भी ज़िए इसका विनियमन आवशक समझा जाता है तो इसे कानून के माध्यम से लागू किये जाना चाहिए अगर फिर भी इसका विनियमन मतलब इसको नियम से लागू करना है अगर तो इसको कानून के माध्यम से लागू कीज तो इसका discuss कीजिए, उसको रूल को फिर लागू कीजिए, चर्चा करने के बाद लागू कीजिए, इसके लिए कारिकारी शक्तियों पर भरोसा करने के बजाय संसद में मतलब बहस होनी चाहिए, के जरीय लाना चाहिए, डेटा सन्लेक्षन कानून में मजबूती लाना, किसी प्लाटफॉर्म के साथ अधिक जानकरी साजा करना उस देश में खतरनाक साबित हो सकता है, जान अगरिकों के पास अभी भी किसी भी पार्टी दोरा गोपनियता भंक करने पर खुद को बचाने के लिए डेटा गोपनियता कानून नहीं है, बास में मज़ रहे हैं, तो पर खुद करने के अवश्यक्ता है, जो हमारा परसनल डेटा है, उसका संदच्छन जो विदयाक है, उसको पारित करना चाहिए पहले, निशकर्ष के निकलता है, जीवन भीमा निगम बनाम, प्रोफेसर मनू भाई डीशाह के मामले में उच्छेतम नियाल है, ने अपने व संदर्व में CII, फिक्की और US इंडिया बिजनस काउंसल सहीद पांच और दोगी निकायों ने इन नियमों के अनुपालन करने की समय सिम्या को 6-12 महीने विस्तत करने की मांग की है, ठीक है, कौन है बिजनस काउंसल, US बिजनस काउंसल जो है, उन्होंने कहा आई है, और ब बिना बीच का रास्ता निकाले, नियम बनाने के अपने तरीकी को बदलने का एक अवसर है, इसमें प्रस्ट कैसे बन सकता है, हालांकि सूचना प्रादर्गी की नियम 2021 के कुछ सकारत्मक पहलू है, किन तो इससे साथ ही कुछ अस्वस्ताएं वसीमाएं हैं, चर्चा तो इस तरीके से अगर मेंस में कुश्चन आता है, तो आप इनको उपरियुक्त जानकारी के अनुसार लिख सकते हैं, धन्यवाद